Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing great and I am doing very well. Welcome back to my channel and thank you so much. आपने मेरी प्रीवियस वीडियो पर बहुत ब्यूटीफुल कमेंट्स किए। आज का व्लॉग तो सीधा कार में बैठकर ही स्टार्ट हो रहा है। एक्चुअली डे आज बहुत बिजी है, वीकेंड है और वीकेंड तो वीक डेज से भी ज़्यादा बिजी होता है। हमने घर में बहुत सारे काम शुरू किए हुए हैं। हमने घर में पेंटिंग का काम शुरू किया हुआ है। ये तकरीबन तीन माह से चल रहा है। एक्चुअली ये काम मेरे हस्बैंड खुद कर रहे हैं, जिसकी वजह से इतना टाइम लग रहा है। वो हर वीकेंड पर घर का एक पार्ट कर लेते हैं। और आज हमने घर के लिए बहुत सारी शॉपिंग करनी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको भी साथ ले जाऊं। आज मैं आपको एक बहुत बड़े स्टोर पर लेके जा रही हूँ। ये अमेरिका का दूसरा बड़ा स्टोर है जिसका नाम lowes है। और ले जी हम lowes पर आगे। हमने घर के लिए यहाँ से पेंट भी लेना है और फॉल फेस्टिवल चल रहा है तो प्लांट्स भी लेने हैं और इसके अलावा और भी बहुत सी शॉपिंग करनी है। और चले मेरे साथ आपको दिखाते हैं कि और क्या-क्या मिलता है यहाँ से। और यहाँ स्टार्ट में ही फॉल फेस्टिवल्स के कुछ प्लांट्स बाहर भी रखे हुए हैं। पहले आपको ये दिखाती हूँ। ये प्लांट्स अमेरिका में फॉल सीज़न में एक दूसरे को गिफ्ट देने के लिए भी यूज़ होते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इसके ऊपर लिखा भी हुआ है हैप्पी फॉल यू ऑल। और ये सारे आउटडोर प्लांट्स हैं, क्योंकि अब हैलोवीन भी स्टार्ट है और इंटर होते ही सबसे पहले यहाँ हैलोवीन का स्टफ़ पड़ा हुआ है। बहुत बहुत फ़नी आइटम्स इन्होंने डिस्प्ले में रखी हुई थी, जिसको देखकर बहुत मज़ा आ रहा था। बच्चे यहाँ आकर बहुत इंजॉय करते हैं। और इन अंकल ने मेरी काफ़ी हेल्प की। He is very gentleman. वो मेरे लिए हर आइटम का बटन प्रेस कर रहे थे। Thank you so much. इस स्टोर में आपको हर किस्म का सामान मिल जाएगा। घर बनाने से लेकर इनडोर आउटडोर यूज़ होने वाली हर चीज़ यहाँ अवेलेबल है। अब मुझे अपने फ्लोरिंग के लिए मोप चाहिए था। मेरे पास ऑलरेडी बकेट मोप था, लेकिन ये मैंने देखा था इसके बारे में स्प्रे मोप, तो मुझे अच्छा लगा, तो मैंने सोचा अब ये ट्राई किया जाए। इसके अलावा ये फ्लोरिंग के लिए लिक्विड भी है, इससे फ्लोर में बहुत अच्छी शाइन आती है। अब मैं देख रही हूँ इतने सारे हैं तो इनमें से मैं कौन सा लूँ।
स्प्रे मोप मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ। अगर आप में से कोई यूज़ करता है तो प्लीज़ इसके बारे में मुझे ज़रूर बताएं कि ये कैसा वर्क करता है।
मैंने यहाँ से एलजी की वॉशिंग मशीन अभी एक माह पहले ही ली है, बहुत अच्छा वर्क कर रही है।
उसके बहुत अच्छे फंक्शन है और बहुत अच्छी अभी तक तो चल रही है, अभी तो नहीं है लेकिन अच्छी चल रही है। लेकिन उसमें बहुत सारे फंक्शन है, मुझे इतने फंक्शंस का अभी पता नहीं है, लेकिन मैं तो अभी नॉर्मल पे ही रख के उसको यूज़ कर रही हूँ, तो बहुत अच्छी है। इसके अलावा ये देखें तो घर के अंदर आप ये रेडीमेड किचन है जो बना होता है, आप जाकर ऐसे ही रख दें। आपको घर में यूज़ होने वाली each and everything A to Z हर चीज़ आपको यहाँ मिल जाएगी। ये किचन सेट इतना अच्छा बना होता है, इसके अंदर हर
एक चीज़ आपको एडजस्ट करके देंगे। इसके अंदर माइक्रो ओवन, फ्रिज और डिश वाशर।
और अगर आपको ये काउंटर टेबल इस टाइप का चाहिए तो ये भी यहाँ मिल जाता है। इसके अलावा और ये स्टोव की भी बहुत सारी तरह तरह की वैरायटीज़ है। जो आजकल स्टोव आ रहे हैं वो तो फ़ोन से भी ऑन ऑफ हो जाते हैं। ये एक और किचन सेट है यहाँ, ये उससे डिफरेंट है, ये इसमें माइक्रो ओवन नहीं है। इस स्टोर में आपको आपके घर के स्पेस के अकॉर्डिंग यहाँ किचन बने हुए मिल जाते हैं। आपको जिस टाइप का चाहिए, जितनी स्पेस का चाहिए तो आपको किचन मिल जाते हैं। ये एक वॉल किचन है। अगर आपके किचन की स्पेस कम है तो आपको काउंटर किचन नहीं चाहिए तो ऐसे किचन भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। और ये पेंटिंग डिपार्ट है। अगर आपको पेंटिंग के लिए कुछ भी चाहिए, कोई कलर चाहिए, ब्रश चाहिए, तो एवरीथिंग अवेलेबल हेयर। मेरे घर में टू बेडरूम है और एक मास्टर बेडरूम है। अब मेरी बेटी मास्टर बेडरूम में पिंक कलर करना चाह रही है। अब मास्टर बेडरूम पिंक कलर का हो तो वो तो डोल हाउस ही लगेगा, लेकिन उसकी डिमांड अब मानी जा रही है तो अब पिंक कलर ही ले रहे हैं। ये एक मिक्सिंग मशीन है, आपको जैसा भी कलर चाहिए आपकी डिमांड के मुताबिक कलर बना कर देंगे।
However you want to word it's fine with me.
There you guys go.
Done. Oh wow.
And then you can hold on that.
उसके बाद हम नर्सरी सेक्शन में गए और फॉल सीज़न है और हैलोवीन सीज़न है और ये इतने ब्यूटीफुल इन्होंने ऐसे डेकोरेट किए हुए, ये देखने में फेक लग रहे थे लेकिन ये सारे रियल पम्पकिन थे। तो इतने ब्यूटीफुल, ये स्मॉल बिग, इतनी ब्यूटीफुल डेकोरेशन की हुई थी, बहुत अच्छा फील हो रहा था। यहाँ पर हर किस्म का आपको प्लांट्स मिल जाएगा और ये जो शेल्टर के नीचे है ये इंडोर प्लांट्स हैं।
और प्लांट्स के लिए आपको ये पोट जो इंडोर आउटडोर के लिए ये रूम में रखे हुए बहुत ब्यूटीफुल ये पोट भी बने हुए थे। और ये देखने में लग रहे जैसे बहुत हैवी हैं, लेकिन ये हैवी नहीं थे। ये इधर प्लांट्स ये भी बहुत प्यारे थे। और मेरी तो इसमें एक जो ये मेरून कलर का इतना मुझे पसंद आया और मैंने तो इसको दो बाय कर लिए हैं। इसके लीव्स इतने सॉफ्ट जैसे वेलवेट होती है, इतने ब्यूटीफुल इसके लीव्स और इसका कलर मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगा। तो मैंने तो कहा मैंने ज़रूर लेने हैं ये। अगर आपके नियर एरिया में lowes है तो आप ज़रूर वहाँ विज़िट करें और बहुत लो प्राइस में इन्होंने क्लियरेंस लगाई हुई है और बहुत सारे प्लांट्स आपको अंडर फिफ्टीन की रेंज में मिल जाएंगे। आप ज़रूर विज़िट करें और बहुत प्यारे प्यारे प्लांट्स हैं। और इसके अलावा आपको हैंगिंग प्लांट्स भी बहुत अच्छी रेंज में मिल जाएंगे। मैं ये first time indoor real plants लेके जा रही हूँ। मेरे बच्चे अभी छोटे हैं, लेकिन वो इस बात को अभी अंडरस्टैंड नहीं करते, लेकिन मैं फिर भी ये रिस्क लेना चाहती हूँ क्योंकि मुझे पता है जैसे मैंने चीज़ रखनी है वो बाद में उस जगह पे होनी नहीं। लेकिन हम फिर भी इसको लेकर जाएंगे और ज़रूर लेके जाएंगे। इनके पास कोई भी चीज़ लिमिटेड नहीं होती, ऑलवेज़ इनके पास हर तरह का सामान मौजूद होता है। और ये आउटडोर प्लांट्स हैं। अभी मैं तो एडवाइस दूंगी अगर आपने प्लांट्स लेने हैं तो आउटडोर तो बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि winter almost on the corner. आपको पता है यहाँ सर्दी इतनी ज़्यादा पड़ती है तो हर चीज़ फ्रीज़ हो जाती है। लेकिन ये देखने में इतने खूबसूरत लग रहे हैं और इतने इतने प्यारे कलर्स के, बहुत देख कर दिल खुश हो जाता है। मेरे पास already outside hanging pink colours के हैं और वो बहुत अच्छे ब्यूटीफुल लगते हैं। अब आप ये प्लांट्स देखें, मुझे ये प्लांट्स देखकर इतनी खुशी हुई। और इस पर इसके लीव्स के एजेस देखें कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। It's so beautiful, I really can't see before. मेरा ये प्लांट्स लेने को बड़ा दिल कर रहा था और मेरे हस्बैंड बोल भी रहे थे अगर लेना है तो ले लो।
अगर मैं इसको ले भी लेती तो इसकी लाइफ ज़्यादा से ज़्यादा दो माह और हो जाती, तो इसलिए मैंने नहीं लिए, लेकिन मुझे बहुत पसंद आए हैं। लेकिन मैं नेक्स्ट सीज़न इसको ज़रूर लूँगी। ये देखें, ये कितने ब्यूटीफुल पिंक वाले और ये दो तरह के प्लांट्स निकले हुए थे, ये बड़े ब्यूटीफुल लग रहे थे।
एक ही पोट में
तो ये सारे देखे, देखने में सारे फेक लग रहे हैं, लेकिन वेरी ब्यूटीफुल, बहुत प्यारे हैं। अगर ऐसे प्लांट्स घर में हो तो घर की खूबसूरती में तो और इजाफा हो जाए। कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं और इतने प्यारे प्यारे फ्लावर्स हैं।
और ये येलो कलर देखें कितना फ्रेश और ब्यूटीफुल लग रहा है। मैं तो कहती हूँ अगर आपका मूड ख़राब हो ना तो आप वैसे ही यहाँ का विज़िट कर लें तो आपका मूड फ्रेश हो जाएगा इन फ्लावर्स को देखकर। इतने इतने डार्क, लाइट और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फ्लावर्स देखकर इंसान का मूड तो वैसे ही खुश हो जाता है और नेचुरल चीज़ें देखकर तो बहुत मज़ा आता है। इतनी खूबसूरती दुनिया में, इतनी ज़्यादा ये हर तरह का कलर्स, जो कलर्स आपको अपने ड्रेसेस में नहीं मिलता, किसी और कलर्स में नहीं मिलता, वो आपको फ्लावर्स में मिल जाएगा। वो कहते हैं ना कि दिल गार्डन गार्डन हो गया, ये वाकई बात सच है। आप ऐसे गार्डन में चले जाएं तो वाकई दिल गार्डन गार्डन हो जाता है। बिलीव करें, मैं तो इन कलरों को देखकर इतनी खुश हुई और अपने आप को इतना फ्रेश फील कर रही थी। इतने beautiful colours, different different types के लाइट डार्क कलर्स मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगे। और ये देखें मिर्चें हैं, मुझे दूर से फ्लावर लग रहे थे लेकिन ये मिर्चें हैं और मिर्चें भी इतनी ब्यूटीफुल लग रही थी। ये देखें, ये सारा स्टोर से बाहर का एरिया है। ये दिन रात इनका सामान ऐसे ही रहता है। इतनी हैवी हैवी मशीनरी जो इतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव है वो भी ऐसे ही सारी रात बाहर रहती है। और देखकर इतनी खुशी होती है कि इतने लोग ईमानदार हैं, इतना ज़्यादा उनको अपने पे और अपने लोगों पर इतना ट्रस्ट है कि इनकी चीज़ें ऐसे ही रहती हैं। शायद हमें ज़्यादा फील इसलिए होता है कि हम जिस सोसाइटी से आए हैं वहाँ हमने कभी ऐसा देखा नहीं है, लेकिन आपके इर्द गिर्द इतनी अच्छी पॉजिटिविटी हो तो इंसान ख़ुद भी वैसा हो जाता है। ये बात सच है कि जैसा आपका माहौल होगा आप वैसे ही तरबियत पाएंगे और वैसे ही आपके ऑटोमेटिक आपके अंदर वो चीज़ डेवलप हो जाती है। सो ये देखकर मुझे इतनी खुशी होती है, इतने ईमानदार लोग हैं और इतना दूसरे पर ट्रस्ट करते हैं। अगर आप कोई चीज़ रिटर्न करने जाएंगे तो आपको बिल्कुल भी नहीं पूछेंगे कि आप क्यों वापस करने आए हैं, आपको आपका कंप्लीट रिफ़ंड कर देंगे। इसी पॉजिटिविटी के साथ मैं व्लॉग का एंड करती हूँ। फिर मिलेंगे नए व्लॉग में नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना और अपने आसपास लोगों का ख्याल रखें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो please like, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। And thanks for watching my video. Goodbye, be positive.